बुरहानपुर जिले के नेपानगर विधानसभा उपचुनाव अपने चरम पर है। कांग्रेस और बीजेपी के बीच कांटे का मुकाबला अंतिम मोड़ पर आ गया है। जहां बीजेपी ने इस उपचुनाव में अपनी पूरी ताकत झोंक दी है, वहीं प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी अपनी नजर नेपानगर पर रखे हुए हैं। कमजोर प्रत्याशी होने के बाद भी बाजी पलटाने में माहिर मुखिया शिवराज सिंह चौहान नेपा विधानसभा क्षेत्र में अभी तक तीन सभाएं ले चुके हैं।
बीजेपी के पास दल बदल कर आई सुमित्रा कासडेकर प्रत्याशी होने के बाद भी एक एक कदम फूक फूक कर रख रही है। हालांकि कुछ जगहों पर छोटे मोटे विरोधों का सामना भी करना पड़ रहा है, मगर इनके कार्यकर्ता बड़ी मशक्कत करते हुए मतदाताओं को रिझाने की कोशिश में लगे हुए हैं। चुनावी घमासान में मैदानी जंग कमजोर न पड़े, इसलिए सभाओं का दौर निरंतर जारी है। प्रत्याशी कमजोर जरूर है, लेकिन अंदरूनी नाराजगी भी सभी में है। चुनाव का मैदान भी जीतना जरूरी है, किसी प्रकार की गलती ना हो और मंजिल इतनी आसान भी नहीं है, क्योंकि सामने कांग्रेस प्रत्याशी और एक निर्दलीय प्रत्याशी दमदार होने के साथ साथ मजबूत स्थिति में भी है। भाजपा को जरा से चूक चारों खाने चित कर सकती है, क्योंकि बाहरी नेताओं का आगे आगे रहना, स्थानीय नेताओं को पीछे पीछे लाना सबसे बड़ी नाराजगी का कारण भी बन सकता है और अंतिम समय में पासा पलट भी सकता है। निर्दलीय प्रत्याशी भी पूरे दमखल में मैदान में दोनों प्रत्याशियों के लिए खतरा बनकर सामने डटे हुए हैं। विधानसभा उपचुनाव में निर्दलीय प्रत्याशी संजय मावस्कर हैं, जो दिल्ली में पढ़े लिखे होने के साथ साथ विदेश में भी कुछ साल बिता कर आए हैं और अनुभवी प्रत्याशी हैं, मिलनसार और सुलझे हुए व्यक्तित्व हैं। इस समय अपनी अलग पहचान भी रखते हैं। नेपानगर क्षेत्र में मजबूत पकड़ भी रखते हैं और दोनों प्रत्याशियों के मुकाबले अपनी पहचान खुद बनाने में सफल भी हो रहे हैं। अब लगता है कि मंजिल पाना आसान भी है और दोनों पार्टियों के लिए खतरा भी है। जनता अब इन्हें पसंद भी करने लगी है। अगर इनके ट्रैक्टर ने रफ्तार पकड़ ली और अपना जादू दिखा दिया तो सामने वाली कांग्रेस और बीजेपी पार्टी के बने बनाए खेल पर असर डाल सकता है, इनकी मेहनत पर पानी भी फेर सकता है। जरा सी चूक और चारों खाने चित की स्थिति पर भी लाकर खड़ा कर सकता है। हम तो हारे हैं ए दोस्त, तुम्हें भी जीतने न देंगे। निर्दलीय उम्मीदवार इस मोड़ पर भी लाकर खड़ा कर सकते हैं। नेपानगर में इस बार ऊंट किस ओर करवट बदलता है यह तो आने वाला समय ही बताएगा, लेकिन अभी तो निर्दलीय प्रत्याशी संजय मावस्कर अग्रिम पंक्ति में खड़े नजर आ रहे हैं।
इसलिए पड़ी कि देखिए, पहले तो ये गणतंत्र है, सभी को अधिकार है चुनाव लड़ने का।
बाइट वन।
और मेरा जन्म दिल्ली में हुआ था और दिल्ली से मैं अपने पैतृक गांव पीपरी में आया था। तो पीपरी में आके मैंने आज से आठ साल पहले, नौ साल पहले समाज सेवा शुरू की। गांव गांव जाके घूमा, आदिवासियों से मिला, किसानों से मिला। तो मैंने ये पाया और देखा कि भाई आज तक जो विकास होना चाहिए था अपने आदिवासियों का, गरीबों का, किसानों का, वो आज तक हुआ नहीं है।
समस्याओं से भरपूर है अपना ज़िला, ख़ासतौर से अपना आदिवासी क्षेत्र। और मेरी दोनों पार्टी से यही लड़ाई थी कि आप जब भी हमें आदिवासियों को कोई उम्मीदवार दें, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे वो बीजेपी हो, एक बार ही आप गरीबों के बीच में जाएं, अपने आदिवासियों का पक्ष रखें, भाई अपने उम्मीदवार को बताएं भाई ये हमारा उम्मीदवार है, आपको उम्मीदवार पसंद है कि नहीं है। हमारे संगठन बने हुए इतने सारे, उनसे जाके कभी भी कोई पार्टी वाले मिले नहीं कि आप हमें कोई उम्मीदवार दे जो आपके गरीबों की सेवा कर सके। तो यहाँ पे एक तरह से दोनों पार्टी की मनमानी चल रही थी कि भाई हम जिसको चाहे उसको खड़ा करके जिता सकते हैं। तो अभी हाल ही का चुनाव देखिए कि एक मंजू दादू एक अच्छी उम्मीदवार है बीजेपी की, उसका भी टिकट नहीं दिया गया। तो अब जो दोनों उम्मीदवार मेरी नज़र में बहुत ही कमज़ोर उम्मीदवार हैं। आज तक उन्होंने समाज के बीच में ना जाके कोई काम किया है, ना किसी से मिले हैं, ना कभी संगठन में आते हैं। तो इन्हीं सब बातों को देखते हुए मैंने कहा कि नहीं, अगर सत्ता इन दोनों के हाथ में चली जाती दोबारा ढाई साल के लिए, तो फिर हमारे आदिवासियों के काम या गरीबों के काम या किसानों के काम नहीं होंगे। तो ये सब बातें सोचकर मैंने देखा कि युवा भी आज बेरोज़गार है, शिक्षा की स्थिति बहुत बदतर से ख़राब से बदतर होती जा रही है, किसान बेचारा अनाज के दामों के लिए परेशान है। उसके बाद फिर तरह तरह की समस्याएं हैं, काला बाजारी हो रही है, रेत खनन हो रहा है और इसको रोकने वाला कोई नहीं है। कोई गरीब गरीब की आवाज़ या किसान की आवाज़ उठाने वाला आज तक इस ज़िले में खड़ा हुआ नहीं है। हमारे जो भी आज तक विधायक बने हैं वो हमेशा जाके गरीबों के पास, अमीरों के पास ही बैठते हैं, अमीरों के ही काम होते रहे हैं, चाहे वो बड़े से बड़ा ठेका हो, चाहे रेती खदान हो, चाहे गिट्टी खदान हो। उसके बाद हमारा किसान त्रस्त है, आदिवासी त्रस्त है समस्याओं को लेके। तो बहुत सारी समस्याएं जिनको मैंने एक दिन एक दिन बैठा और सोचा, सोच विचार।
खड़ा करूंगा जो गरीबों की लड़ाई लड़ेगा, आदिवासियों की लड़ाई लड़ेगा, किसानों की लड़ाई लड़ेगा।
आपका नाम?
आ, मेरा नाम संजय मावास्कर है। आ, मैं नेपानगर विधानसभा से निर्दलीय चुनाव लड़ रहा हूँ।
आज तक आपको जो विधायक प्रतिनिधि मिले, जो विधायक चुनाव लड़ने के लिए खड़े हुए हैं, एक आठवीं पास है, एक दसवीं पास है। मैं ग्रेजुएट हूँ, अठारह साल मैंने विदेशों में बिताए हैं। तो मेरे को पहली बात तो अपनी जिम्मेदारी निभानी आती है, अपनी माताओं के प्रति, बहनों के प्रति, युवाओं के प्रति। जो जिम्मेदारी आप लोग मुझे दोगे उसको बखूबी निभाऊंगा मैं। सबसे बड़ी समस्या आपके जो समाज में है वो है आपकी जाति की। आज तक तड़वी जो समाज है उनको आदिवासी का दर्जा नहीं दिया गया है और मुझे पता लगा कि आप लोग ये लड़ाई बहुत समय से लड़ते आ रहे हैं। आज तक किसी विधायक ने या किसी भी जनप्रतिनिधि ने आपकी इस बात को विधानसभा तक नहीं पहुंचाया है। तो आप लोगों से ये वादा है और आप लोगों से ही वादा लूंगा मैं कि मेरी इस लड़ाई में मैं आपकी ये लड़ाई लड़ूंगा और इस लड़ाई में मुझे आप लोगों का साथ भी चाहिए। पहली बात तो ये। दूसरी बात, मुझसे कल बोला गया था कि यहाँ पे चौड़ी है।
वॉइस ऑफ राइट्स के लिए बुरहानपुर से शकील खान की रिपोर्ट।